हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे इस यूट्यूब चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं Maruti Suzuki इंडिया लिमिटेड के ऊपर बात करने वाला हूं। आज का हम कारोबार इसमें देख लेते हैं। यह ओपन हुआ सात हज़ार छः सौ संतानवे रुपये के भाव के करीब और आज का जो लो बना है वह है सात हज़ार छः सौ चालीस रुपये का। आज जो हाई हमें देखने को मिला इस स्टॉक्स में वह था सात हज़ार सात सौ नब्बे रुपये का और जो क्लोजिंग प्राइस हमें देखने को मिल रहा है आज वह है सात हज़ार सात सौ बहत्तर रुपये का। दोस्तों, आज इस स्टॉक्स में पचहत्तर रुपये का बढ़त देखने को मिला, करीब करीब एक प्रतिशत का बढ़त देखने को मिला है। नीचे हम डिलीवरी वाइज क्वांटिटी देखें तो नेट जो ट्रेड क्वांटिटी है वह था आठ लाख इक्यानवे हज़ार आठ सौ एक, जिसमें से डिलीवरी के लिए उठाया गया क्वांटिटी है वह है दो लाख चौहत्तर हज़ार एक सौ सत्ताईस का। प्रतिशत देखें तो तीस दशमलव सात चार परसेंट का आज डिलीवरी क्वांटिटी उठाया गया है। ये हो गए परसेंटेज में और ये हो गया आज का कारोबार Maruti Suzuki इंडिया लिमिटेड के ऊपर। अब चलिए चार्ट्स के ऊपर हम आ जाते हैं। चार्ट्स के ऊपर हम आ गए हैं। यहाँ मैंने डे के टाइम फ्रेम को सेलेक्ट कर रखा है। डे के टाइम फ्रेम में हम कुछ इम्पोर्टेंट पैरामीटर्स देखेंगे, कुछ इम्पोर्टेंट पैटर्न देखेंगे। तो आपको ज्ञात होगा, मैंने पिछले वीडियो में बताया था ये इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके ऊपर की ओर गया है, जाने के बाद ये होल्ड कर रहा है अपने आप को ऊपर। आज भी यह स्टॉक इसी रेंज में बना रहा। अगर हम रेक्टेंगल बनाएं तो ऊपर से ये एक रेक्टेंगल पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है इस तरीके से। यह एक रेक्टेंगल ही है और यह स्टॉक जिस दिन भी अपने इस रेंज को ब्रेकआउट करेगा ऊपर या नीचे, हमें एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है Maruti Suzuki इंडिया लिमिटेड में। तो दोस्तों, कल के दिन पे भी हम इम्पोर्टेंट Support and Resistance की बात करेंगे। उससे पहले इस रेंज के Support and Resistance को हम देखें या इस रेंज के ब्रेक आउट या ब्रेकडाउन में हम देखें तो उसका भाव मैं आपको बताऊं तो सात हज़ार आठ सौ नब्बे रुपये का भाव ऊपर की ओर है और नीचे की ओर डाउन साइड का जो भाव है वह है ये यहाँ पे आएगा सात हज़ार छः सौ तीस रुपये के भाव का नीचे की ओर का लाइन है। ये हो गया इस रेंज का जो रेंज अभी बन रहा है, इसके अप और डाउन साइड के भाव। जब भी इस दोनों रेंज के ऊपर या नीचे जिधर भी निकले उधर एक बड़ा मूव हमें देखने को मिल सकता है। ये हो गया इस रेंज की बात। अब हम चलिए टाइम फ्रेम को हम छोटा कर लेते हैं और इम्पोर्टेंट सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस कहाँ कहाँ पे बन रहे हैं इस विषय में हम बात करेंगे। तो नीचे की ओर तो इम्पोर्टेंट सपोर्ट का जो काम कर रहा है वो इस रेंज का लोअर साइड जो सात हज़ार छः सौ तीस रुपये का है, और ऊपर की ओर रेजिस्टेंस का जो काम कर रहा है अभी वह है सात हज़ार सात सौ नब्बे रुपये का। ये भाव तो रेंज का है और यही सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम कर रहा है। टाइम फ्रेम को अगर हम छोटा करें तो इंट्राडे में हम आ जाएंगे कि कल के दिन पे यह किधर मोमेंटम आ सकता है, क्या रेजिस्टेंस एंड सपोर्ट्स हो सकते हैं। तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में मैं आ गया हूँ। यहाँ से हम ट्रेंड लाइन लेंगे, ऊपर से इस तरीके से अगर हम मिलाएं तो ये देखिए पाँच मिनट के टाइम फ्रेम में है, छोटा टाइम फ्रेम में है, ऊपर की ओर ये रेजिस्टेंस देखने को मिल रहा है हमें। फर्स्ट बार टेस्ट किया इस लाइन को, सेकंड बार टेस्ट किया है इसी लाइन को, और थर्ड बार ये टेस्ट कर रहा है इसी लाइन को इस तरीके से। वन टू, हो सकता है यह स्टॉक वापस से नीचे इस तरीके से गिरे और वापस इसको ब्रेकआउट करेगा। तो इस रेंज के टॉप में जो डे के टाइम फ्रेम में जो रेंज दिखाया वहाँ तक जाएगा। इसके बाद अगर उसको ब्रेकआउट कर जाता है तो एक बड़ा ब्रेकआउट देखने को उस दिन मिल सकता है हमें। ये हो गया ऊपर की ओर रेजिस्टेंस लाइन और नीचे की ओर सपोर्ट लाइन भी ऐसे ही बन जाएगा। ये देखिए इस तरीके से ये बन रहा है। तो हम एक तिरछा इस तरीके से खींचेंगे लाइन तो अपना सपोर्ट लाइन होगा। टाइम फ्रेम को हम बड़ा करेंगे। ये तो पाँच मिनट में था।
टाइम फ्रेम को अगर हम 15 मिनट अप करते हैं तो स्पष्ट देखने को मिलेगा कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। इस लाइन को अगर हम ऊपर यहाँ रखें तो 15 मिनट में भी हमें सेम चीज़ें देखने को मिल रहा है कि इसी लाइन का यह रेजिस्टेंस ले रहा है ऊपर की ओर, इसी लाइन को यह रेजिस्टेंस बार बार ले रहा है और जब भी इस लाइन को ब्रेक करेगा ऊपर की ओर 7890 का टारगेट हमें देखने को आसानी से मिलेगा, जो कि उस रेंज के ऊपर का है जो मैंने डे के टाइम फ्रेम में दिखाया हुआ है। तो कल के लिए यह स्टॉक इस रेंज को अगर ब्रेक करता है 7765 के भाव को निकालता है तो यह स्टॉक वापस जा सकता है 7890 तक। इस लाइन को हम लेंगे, ये 7800 का आएगा। अगर यह स्टॉक 7800 को ब्रेक करता है इस लाइन को कल के लिए, तो अगला जो रेजिस्टेंस एरिया हमें देखने को मिल रहा है वह होगा 7890 का। अगर यह उसके आगे भी निकल जाता है 7890 के आगे, तो फिर एक बड़ा मूव ऊपर की ओर हमें देखने को मिल सकता है और इस स्टॉक्स में ऊपर की ओर ही एक मूव आने की तैयारी लग रहा है, क्योंकि इस तरीके से एक साइडवेज पैटर्न में बना है, नीचे से आया है इस स्टॉक काफ़ी दूरी से नीचे से ऊपर जाके होल्ड कर रहा है अपने आप को। तो जब भी इस ब्रेकआउट मिलेगा तो ऊपर की ओर एक मूव हमें देखने को मिल सकता है, चाहे इंट्राडे में हो या स्विंग के लिए हो। और वही नीचे की ओर सपोर्ट लाइन, ये सपोर्ट लाइन है 7630 का जो भाव होगा वह सपोर्ट लाइन के काम में सपोर्ट लाइन की तरह काम करेगा। टाइम फ्रेम मैंने बढ़ाया, 1 आवर किया, फिर भी सेम सपोर्ट लाइन जो है वो वही रहेंगे, रेजिस्टेंस लाइन जो है वो वही रहेंगे। बस हमें वेट करना है कि ब्रेकआउट कब आए ऊपर की ओर या नीचे की ओर ब्रेकडाउन कब हो। इस रेंज का 7630 रुपये का तो एक बड़ा मूव हमें देखने को मिल सकता है नीचे की ओर या ऊपर की ओर, दोनों साइड मिल जाएगा।
वापस से मैंने डे के टाइम फ्रेम में आ गया हूँ और यहाँ अगर नीचे की ओर 7630 को यह स्टॉक ब्रेक करता है तो फिर जो अगला सपोर्ट हमें देखने को मिल रहा है वह 7200 के करीब का होगा, जो कि काफ़ी नीचे होगा और ये एक बड़ा फॉल भी हमें देखने को मिल सकता है। तो हम अभी किसी और डिसाइड नहीं कर सकते कैंडल को देख के कि किधर जाना है हमें, बाई साइड या सेल साइड। वेट कर सकते हैं, यही हमारे पास एकमात्र साधन है। इस तरीके से यह रेंज बना रहा है। हो सकता है कल के दिन में भी यह रेड कैंडल बने और ऊपर से नीचे आके इसी लाइन के आसपास यह क्लोज दे दे 7630 के आसपास, या ऊपर की ओर जाएगा तो इस आसपास क्लोज दे सकता है सात हज़ार आठ सौ नब्बे पंचानवे के भाव में क्लोज कर देगा। इसके बाद परसों को हो सकता है तो ऊपर की ओर ब्रेक करेगा या नीचे की ओर क्लोज आए 7630 को की ओर, तो परसों होगा उस दिन नीचे की ओर ब्रेक कर सकता है। ये तो प्रेडिक्शन हो गया। चलिए हम आ जाते हैं इन्वेस्टिंग डॉट कॉम के वेबसाइट में। यहाँ कुछ इंडिकेटरों के जो सिग्नल निकल के आते हैं उनको हम व्यू करेंगे और वे क्या सिग्नल दिखा रहे हैं हमें, किधर हमारा व्यू रखना चाहिए, बाई साइड ज़्यादा या सेल साइड। तो मैंने टेक्निकल लगा लिया है। डे के टाइम फ्रेम में हम देखेंगे यहाँ मूविंग एवरेजेस, कुछ इंपॉर्टेंट मूविंग एवरेजेस हैं, उनके जो सिग्नल निकल के आ रहे हैं वे 100% गजब का शानदार बाइंग सिग्नल प्रोवाइड करा रहे हैं। जो मूविंग एवरेजेस हैं, जो सिग्नल निकल के आ रहे हैं वे हमें स्ट्रॉन्ग बाइंग के सिग्नल देखने को मिल रहे हैं। इसके बाद मोमेंटम वाले कुछ इंडिकेटर हैं, उनके सिग्नल को अगर हम नज़र में रखें तो वे भी स्ट्रॉन्ग बाइंग हैं। इसके बाद ट्रेंड वाले इंडिकेटर का सिग्नल देखें तो वे भी स्ट्रॉन्ग बाइंग के सिग्नल ही हमें देखने को मिल रहे हैं। वोलेटिलिटी वाले इंडिकेटर का देखें तो वे भी 100% का बाइंग है, स्ट्रॉन्ग बाइंग का सिग्नल दिखा रहा है। तो ये जो इम्पोर्टेंट इंडिकेटर हैं उनके सिग्नल भी हमें स्ट्रॉन्ग बाइंग के सिग्नल दे रहे हैं। तो हमारा व्यू भी हम इनके आधार पर रखें तो बाई साइड का ही रख सकते हैं।
मूविंग एवरेज में एक एक का देखें तो M A five, M A ten, M A twenty, M A fifty, M A one hundred, M A two hundred, ये सिंपल मूविंग एवरेज हैं और ये एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस हैं। Five, ten, twenty, fifty, hundred, two hundred ये उनके कैंडलों के तीन हैं या कैंडलों के संख्या है। ये इनके जो सिग्नल हैं वे बाइंग के हैं। एक्सपोनेंशियल वाले जो इंडिकेटर हैं, मूविंग एवरेजेस हैं, उनके भी स्ट्रॉन्ग बाइंग के सिग्नल हैं। नीचे मोमेंटम वालों में जो इंडिकेटर है मोमेंटम वाले, उनमें R S I fourteen, oscillator nine six, oscillator fourteen, stochastic fourteen, Williams R, C C I fourteen, R O C, ये जो इतने सारे इंडिकेटर हैं ये हैं मोमेंटम वाले इंडिकेटर। और इनके जो सिग्नल निकल के आ रहे हैं वे हमें गजब के सिग्नल दिखा रहे हैं, बाइंग के सिग्नल ही हमें प्रोवाइड करा रहे हैं सारे। ओनली वन अल्टीमेट ऑक्सीलेटर जो है वह सेल का सिग्नल है। तो हम कल के लिए जो नज़र बना के रख सकते हैं Maruti suzuki में, ज़्यादा व्यू हम बाई साइड रख सकते हैं क्योंकि अधिकतर इंडिकेटर या सारे इंडिकेटर ही हमें बाइंग के सिग्नल ही प्रोवाइड करा रहे हैं। इस कारण से या हम ट्रेंड वालों में देखें तो M A C D cross over, A D X fourteen, bull या बियर पावर थर्टीन, इन सारे इंडिकेटरों के जो सिग्नल निकल के आ रहे हैं वे बाइंग के सिग्नल हैं। मतलब इस तरीके से हम देखें तो बाई साइड ज़्यादा इंडिकेटर्स इंगित कर रहे हैं, बाई के संकेत ज़्यादा इंडिकेटरों के जो सिग्नल हैं वे आ रहे हैं। यहाँ वोलेटिलिटी में ए टी आर फोर्टीन है, हाई या लो फोर्टीन है, तो हाई लो फोर्टीन का जो सिग्नल है वो भी बाई है या हाई वोलेटिलिटी देखने को मिल रहा है। तो इस तरीके से हमने Maruti suzuki इंडिया लिमिटेड के स्टॉक्स के एनालिसिस किए और फाइनली हमारा जो व्यू बना वह बाइंग का है। बाइंग साइड में अगले दिन रहने वाला हूं क्योंकि इन इंडिकेटरों के जो संकेत निकल के आ रहे हैं वे बाइंग के हैं। साथ ही जो पैटर्न चार्ट्स में बना है वहाँ उससे हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि नीचे जाएगा मार्केट या ऊपर जाएगा, लेकिन जो इंडिकेटरों के संकेत आ रहे हैं उनसे हम थोड़ा संतुष्ट हो सकते हैं और सिक्सटी परसेंट हम बाई साइड मैं रहने वाला हूं अगले दिन।
बाकी तो मार्केट के ऊपर हम छोड़ देंगे, क्या होता है मार्केट ओपन होने के बाद ही पता चलेगा। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। साथ ही मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरा मेहनत अगर आपको थोड़ा सा भी फ़ायदा हो रहा होगा मेरे मेहनत से तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा एंड बेल आइकन को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को शेयर भी अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।